नमस्कार, मैं सोबाराम फार्मा दाजर्लिस्ट, किसी जागरां से आप सभी का स्वागत करते हैं। आज हम आपको दिखाते हैं केले की पौध की रुपाई। यह सबसे बहतर समय है 25 जून से 25 जुलाई उत्तर परदेश के लिए केले रुपाई के लिए सबसे बढ़िया समय है। इस समय जो है बारिस नहीं हो रही है, तो खेत में गर्मी है, जो भी किसान भाई पौधा लगाए है। तो ज्यादा तर मेहड पे लगाए तो सबसे बहतर होगा उसकी तुरन सिचाई हो जाए। नमी की कमी के काराँ। पौधे रुपाई का सबसे बढ़िया समय होता है जब बारिस होती रहे। नहीं तो जो पीडिया दूर से आती है सूख जाती है तो उसको जो है फूड जाती है मिटी छितरा जाती तो पौधा सूख जाता है उसमें किसान का बहुत नुकसान होता है। जी नाइन बराइटी इस समय लग रही है। और यह पौधे लगा करके इसके बाद इसको एक जुलाई को लगाए है। खेत की जुताई हो गई है गास पूरी मर चुकी है बढ़िया साथ सफाई है अब इसकी सिचाई करना है। पौधा रुपाई करने के पंदरा दिन बाद ही खाद दिया जाए। खाद केले के लिए सबसे बहतर होती है ये अनपी के बारा बत्तिस सोला। पौध रुपाई के समय ध्यान दिया जाए को उसमें कुछ न डाला जाए। हो सके तो वर्मी कंपोस्ट या देशी खाद का परियोग किया जाए जिससे खेतों में गर्मी न बनने बाएं। पौध लगाने के 15 से 20 दिन बाद एक बार जो है कापर आक्सी क्लोराइट का जो है ड्रेंचिंग कर दें जड़ों के पास। और निराई गोडाई जो है बहुत जरूरी है घास ना होने पाए। पौध इसी तरह से बहुत बढ़िया स्वस्त चलता है इस समय मौसम अच्छा है लगाने के लिए। जिनाइन केले की दूरी जो है पौध से पौध लाइन से लाइन छे फिट होना चाहिए। इससे कम पे लगाएंगे तो घना हो जाएगा फिट। फल भी देर में तयार होगा और क्वालिटी दार फल नहीं आएगा।